जैहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूं रोजगार बित परमोद यूटूब चैनल पर एक बार सभी लोग जोगेंगे जल्दी से फटा-फट जल्दी से जोगें दोस्तों समय आप लोग समय का विशेस भिहान देजिए चार बजे का टाइम है चार बजे सभी लोग उपस्ती तो हो जाएं दोस्तों चलिए आप लोग आगें साथियों पेपर पेल लेकर बैठ जाएए फटा-फट और सबसे पहले जो कल का सवाल था उसको हम लोग डिसकस करेंगे फिर आज के सेट का कोश्चन हम लोग लेंगे ठीक है आज का सेट नंबर हम लोग कौन सा कर है आप लोग जान बेकर रहे हैं कि हम लोग सेट नंबर 37 कर रहे हैं ठीक है आज के जो सेट है 37 हामा सेट है जल्दी से एक बार सेयर कर देंगे फटा-फट आपके मित्र दोस्ते भाई-बहन तयाज कर रहे हैं पहुंचाए फटा-फट लोगों तक कि हाजी चलिए लास्ट लोग यहां पर अपना आंसर बताते हैं साथियों तो आप लोग भी जो लोग नहीं बताते हैं आंसर नहीं करते हैं सब लोग भी आए आंसर करिए विया सब लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताईए क्या है ठीक है देखें जब आप कमेंट करेंगे न उससे लगता कि हम आफ सबसे पहले क्या करेंगे आप इसमें ABC का अनुपात निकालेंगे तिन लोग था जायेगा और यहां पर लोस तो चार जायेगा ठिक है। यहां से क्या जाएगा दोस्तों यहां से चारदूनी आठ चारतियां बारे पांच तीज पंद्रे फांच तीह पंद्रे थीक है एक हिस्सा पूछा है तो अया सब्सक्राइट के वेरेंट मの तो 35 क्या सब्सक्राइब है सत्रहजार 89ma तो इसका इसका साथियों 16000 किया था उनका बेलकुल सही क्वाल को लगाई चलिये तो एता हों मेरक का सवाल अब हम आज स्टार्ट करते हैं आज से यहाँ पर पहला कोश्चन बहुत ही बहत्रीन रहा आप लोग ऐसे ही अपना प्यार असरी बाद बनाए रखें दोस्तों और यह देखिए यह जो चैनल है साथियों ने रोजगार विद्परमूर यह आप एक परिवार है तो इस परिवार का हिस्सा बनिए और हिस्सा बनाईए साथियों ज्यादा से ज्यादा लो पेपर में पूछे जाएंगे और आप देखे होंगे सर हर एक सेट में दो कोश्चन तो बोड मास से ही आ रहे हैं इस पर बिसेस बल दीजिए कि बोड मास के कोश्चन ना गलता हूं सिंप्लिफिकेशन कि जो भी प्रसंद है साथियों सब प्रेक्टिस करिए इसमें सबसे पहले क्या करेंगे सर सबसे पहले तो ब्रेकेट सबस्क्क करीए देखाया between हो जाएगा यहां पर 27-25 पांच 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 दस हांसिल का यह हो जाएगा और पलस चौब आसका तीन में करेंगे तो चार तीन बार है एक और यह हो जाएगा दोस्तों ठीक है अब यहां से क्या करेंगे घटा देजिए यह हो ताइस सव माइनस घटाएंगे तो यहां से तीन बचेगा दस में से तीन गया तो साथ बचेगा पांच में से एक गया तो समया दोस्तों राखे अपकर आपागे हल करना चाहते तो कर सकते हैं जब आपको यूइट ड़िट मिल करना है है यहां से नव में से 7 सर 2 बचेगा और यहां से 6 में से 4 जया और बचेगा और यह ठीक है व Blue Dog अपको और टिक करकंगर आपको यहां तेधर आगला क्योंज लगाईए ये प्रस्ण आपके सामने दिया गया है इस कांसर बताएए क्या होगा 12 खिलाडियों और उनके बीच बारे खिलाडियों उनके कौँच की आउसत आयू 32 वर्स है 12 खिलाडियों पलस एक कौँच यहने कुल कितने हो गएं? 13 लोग हो गएं उनकी आउसत आयू क्या है सर 32 है पहले 5 खिलाडियों की आउसत आयू 28 वर्स है और से साथ खिलाडियों की आउसत आयू 26 वर्स है तो कौँच की आयू क्या है सर? कौँच की आयू बताना है देखे भाई, कौँच की आयू बताना है 12 तो खिलाडी है, पलस एक कोचुछी है, केतने लोग हो है सर, 13 लोग हो गय은ь, 13 ब्यक्ति है अब इनकी आउसत सर 32 है, इनका यूगफल क्या होजागा, इनकी आयूग क्या होजागा सर, तेरे कारगुना कर देंगे 32 में, ये हो जागा सम, ठीट है तो तेड़े दुना 26 हासिल का दू तेज़े-तिया 49 49 दू 41 416 हो गया 416 हो गया और कहा कि पहले 5 खिलाडियों का आउसत आयू अथाइस सो वर्स है इन्हीं पहले 5 खिलाड़ी क्या हो जाएगे 5 खिलाड़ी है जो बचते हैं साथ साथ खिलाडी जो बचते हैं साथ खिलाडी जो बचते हैं उनकी जो आउसत आयू है तो चब्वीस वर्स है इसको जोड़ी सर इन दोनों को जोड़ेंगे सात पंच बारे यानि बारे खिलागी का तोटल आयू क्या हो जाएगा सर यहां से दो हो जाएगा 两 जोड़ेंगे भई इसको जोड़ेंगे तो दो जीलो दो, डीलो आप चार घॉर्ट का एक That's true 322 होगा ठूतल कि पर रहे । त्यूंच का यह है ध्यूच है चारoni का है गटा यहां से चार होगा दोस्तों इक आई कंग चार आएगा एक ही आप्षन में हैं आप्षन नुम्बर 4 किलियर को को दिक्कत 94 वर्स होगा घटा कर सकते हैं सर 11 में से दो गया तो सर 9 बचेगा यानि 94 वर्स आएगा ठीक है कुई दिक्कत है यहां पर इस सवाल को लगाने में सर कोई दिक्कत है तो बताईए दोस्तों एक बर हमें लोगे हम लोग आईए अगला कोस्चन देखें सर अगला जो प्रस्ण है यहां पर आपके स्क्रेंग पर है इसका अंसर करिए क्या होगा इसका उत्तर बताए मित्रों क्या होगा सही जबाब देखे बोला गया है कि यन के किसमान के लिए 28.57 यन आठ से विभाज्य हैं सर आठ से विभाज्य का नियम होता है कि अंतिम के तीन अंग अगर 8 से पूरा पूरा विभाज्य हो गया यह अंतिम के तीन अंग तो यह पूरि संख्या 8 से कट जाएगे तो आठ से भाग दीजिए सर आटिएए 24 24 32 ऐड़्जों को 32 डिए वड़्जे है 32 सर यहां से 32 और 35 37 5 बचेगा 5 ठीक के पांच पांच 5 बचेगा शरिमों यहां पर पांच पढ़ना सर कि यहां पर पांच के आसपास में कोई संख्या आ जाए तो कि पूरा पूरा कर दिया है अब देखिए यहां के जगह सर 6 होगा तो यह पूरी संख्या क्या कक नहीं जाएगे चापपन आठ से कट जाएगा तो इसका मतलब यहां के जगह क्या लेना परेगा हमें 6 लेना परेगा न के जगह क्या LASON परे सर 6 लेना परे गा ठीक है सरा है बताइए क्या कोई दिक्कत है इसमें चलिए सर चलिए आगे चलते हैं अगले कोश्चन की और अगला प्रसंद देखिए लगाईए सर लगाईए और बताईए उत्पर क्या होगा समय लिजिए सर तीस सेगेंड का तीस सेगेंड से चालीस सेगेंड आप समय लिजिए देखिए सर यदि एक गोले की तरिज्या असी प्रतिसत कम हो जाती है तो गोले का आयतन कितना प्रतिसत कम हो जाएगा देखिए बहुत ही बहतरीन सा कोश्चन है दोस्तों बहुत ही बात बताईए मेरे भाई एक बात बताएंगे सर पहले तरिज्या क्या था सर अच्छा गोले जो तरिज्या होती है क्या होती सर चार बटे तीन पाई में कोई बदलाव नहीं होता है बदलाव किसमें होगा सिर्फ और सिर्फ सर तरिज्या में बदलाव होता है यानि मेरे कहने का मतलब यह है आयतन हमेशा 3 पररेंड होगा सिर्फ हंड कीसमेंद होगा तो अगर पाले सर पांस वागी चार कम होग्या सर चार कम होने इसका सर क्या कर देंगे क्यूब कर देंगे क्यूब कर देंगे क्यूब करिएगा दोस्त तो क्या हो जाएगा सर क्यूब करेंगे तो यह हो जाएगा एक हो जाएगा एक क्यूब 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 कर देंगे क्यूब कर देंगे क्यूब कर देंगे क्यूब कर देंगे क्यूब कितना कमी हुआ सर यहां से भाई 125 था कम होकर एक हो गया तो कितना कम हुआ सर 124 कम हुआ कि 124 कमी हुआ किस पर 125 पर 125 पर गुना 100 प्रतिसत के लिए 100 लगाते हैं 100 से गुना करते हैं पांच से काटेंगे सर या पचीश से करते हैं 25 पंजे 125 पचीश चव का सव यह हो जाएगा चार चव को सोले चार दूनी आठ एक नौ और चार एककम चार 496 बटे क्या होगा सर 5 होगा 5 हो जाएगा ठीक है और इसको भाग दीजे 5 से भाग दीजे 5 9 45 5 9 45 चार बचेगा 5 9 45 एक बचेगा 10 मलो 5 दूनी 10 यानि 99 दस मलो 2 पर तिसत की क्या होगी सर कमी हो जाएगी उसके आयतन में आपसर नमबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, किलियर है सर, आपसर नमबर दो इसका बिलकुल सही उत्तर है, कोई दिक्कत है, चलिए, अगला प्रेस्न देखिए सर, हाँ जी, लगाईए, करिए दोस्तों, देखें, एक ट्रक निर्धारित समय से 30 मिनट पहले निकलता है, लेकिन 270 किलो मीटर अपने गंतब तक समय पर पहुंचने के लिए उसे अपनी समान चाल 6 किलो मीटर कम करनी पड़ती है, ट्रक की समान चाल क्या है सर, ट्रक की समान चाल सर क्या है, ट्रक की समान चाल बताए क्या है, तो अगर ट्रक की समान चाल निकालना है, तो क्या करेंगे, इसको सबसे असान जो तरीका है, वह है आपसन मेध़ड, क्या होता है सर, आपसन मेध़ड, ठीक है, आपसन से हल करेंगे, तो आसानी से हल करेंगे कि देखिए दोस्तों आपसं से कैसे लगाएंगे डूरी क्या है सब 210 किलो मेटर की दूरी है हम अपसन लेते हैं मालते हैं यह साथ किलो मेटर पर गहंटा जो है इसका सामानने चाल ने तो 60 किलो मीटर प्रद घंटा की चाल से चलता है तो यहां पर देखें क्या हो जागा च्छे से काटी दो से काटी दो तीन अच्छे तीन से काटी तीन दुन अच्छे अर्थ तीन नवा सताइस नो बटे दू का मतलब सागे चार तो सागे चार घंटा ठीक है सागे चार घंटा यहां से आ रहा है मतलब यह हुआ कि चार घंटा तीस मिनट चार बच कर तीस मिनट जो भी रह सर यहां पर वह निकलता है ठीक है सामाने चाल के हिसाब से लेकिन क्या करता है सर वह तीस मिनट पहले निकलता है सर न तो क्या करता है चाल को 6 किलो मेटर approximately गन्टा कम कर देता है कि जाल को क्या करता है छे किलोमेटर के कम कर देता है संसद्रीक्तों कि दूरीवेश सब यदितना में चमणगे सीश्टाइस पॉय हॉचिंटे पांच गंटा Summons अख़ेगा तो वादा अंट्रापले निकलता है तो इसी आपसन से कंफर्म हो जा रहा है आपसन नंबर तीन से ठीक है तीसरा बिकल्प क्या है इसका सही उत्तर है ठीक मेर भाई कोई दिक्कत कोई परसानिहत बताईए समझ मैं या दोस्तों तो इस परकार आप आपसन से भी हल कर सकते हैं ठीक है अगला कोश्चन देखिए लगाए एक योजना में साधारण ब्याज पर 1000 रूपय की रासी 2210 रूपय हो जाती है यदि वार्सी के दर वार्सी के ब्याज दर और समय जिसके लिए रासी निमे से की गई है समान है तो वार्सी के ब्याज दर क्या है ब्याज दर और समय दोनों क्या है समान है यानि हम कहा सकते हैं आर बराबर क्या है सा टी है R बराबर क्या है T है तो जहां T होगा वहां R रख सकते हैं या R के जगां T रख सकते हैं इसका मतलब ही होता है दोनों बराबर इसका मतलब क्या होगा आर के जगह टी रख सकते हैं टी के जगह आर रख सकते हैं देखे एक हजार रुपया जमा किया गया है बाईस सो दस उरुपया हो गया कितना ब्याज मिल गया सर यहां से यहां से ब्याज कितना मिल गया सर बारे सो दस उरुपया क्या हो गया यहां पर ब्याज मिल गया सबखे सब लोजब करिए ये 20 यरो से 20 कर एक जिरो से एक जिरो कि लिए यर बटे सब्सक्राइब 151下ël निकाल देंगा रीट क्या है त्याप्रहुश 31 8 ब्याज का दर समय भर सबर के नहींर बराबर है चलिए अगला प्रसन दिखिए हाजी लगाए लगाए सर इसको यदि कुल मोबाइलों में से 75 प्रतिसत को 20 प्रतिसत की हाने पर बेंचा जाता है और 30 प्रतिसत की लब पर बेंचा जाता है कुल मोबाइल कुल हाने प्रतिसत क्या होगा सर कुल हाने प्रतिसत बताना है करेक कुल मोबाइलों में से 75 प्रतिसत को 20 प्रतिसत की हाने पर बेंचा जाता है यानि 75 प्रतिसत की हाने पर बेंचा जाता है यानि 75% जो मुवाइल है इसको 20% हाने पर बेच रहे हैं मतलब यहां से 80% पर बेच रहे हैं ठीक है एक मुवाइल कदाम अगर हम एक रुपय माल लेते हैं 100 मुवाइल कदाम 100 रुपय हो जागा तो 75 रुपय में खरीदा उसका खरीदारी क्या हो जागा बेच रहे हैं सर 20% हानी मतलब 80% पर बेच रहे हैं तो इसको काटेंगे तो यहां से देखी दोस्त क्या हो जागा लावपर यहांनी 130% पर बेचा जा रहा है दोस्तों 130% पर बेंचा जा रहा है ठीक है तो पचीश चवका सव को तो शीज़वका सव चार से काटेंगे चार तियां 12 एक बचेगा सर चार दुनी आठ दू बचेगा चार पंजे बीस यहांनी 32 रुपय में समान था अपने बेचा कितने में था। toल ऊसको 92 दसम लो 5 रुपए में तो कितने का हानी हो गया सर माले कितने कम है सरे 7% से हमें कितने को साड़े साथ का सव पर ही हानी या लब उता है सव क्लेसी कम है तो भानी ज्यादा है तो लाव है कितना कम है सर它 75 percent कम है तो टो साघ साथ प्रेसेंट क्या हो जाएगा हानी हो जाएगी आप सब नमबर better than इसका बिलकूल सही आंसर हो जाएगा क्लियर है चलिए अगला प्रेसिंग देखि क्या है लगा ये इसको देखिए बोला हिसमें अमित सुमित और विनित ने मिलकर एक काम पूरा किया सुमित और विनित मिलकर काम का 50% हिस्सा पूरा किया तीनों में से कौन सबसे कुसर है देखिए साथियों तीन लोग हैं अमित हैं सुमित हैं विनित हैं यह तीन बंदे हैं यहाँ पर बोला गया है अमित और सुमित यह मिलकर काम का 30% करते हैं भई 70% का मान क्या होता है सर 70% का मतलब 7 बटे 10 होता है 50% का मतलब 1 बटे 2 होता है टूटल काम क्या मान लें हम लोग 10 और 2 का लौस यानि 10 ठीक है तो अगर 10 का 7 बटे 10 निकालेंगे सर तो 7 आ जाएगा यानि 7 काम तो कौन करते हैं अनमित और सुमित बाकी क्या हुआ यहाँ पर बाकी कौन कौन है सुमित और वीनित सुमित और वीनित सुमित और वीनित यह दोनों मिलकर 50% काम करते हैं 10 का 50% मतलब 5 हो जाएगा दोस्तों 5 हो जाएगा ठीक है पुछा है तीनों में से सबसे कुसल कौन है तो तीनों में से सबसे कुसल क्या है कौन है तीनों में सबसे कुसल कौन है अगर हम तीनों की छमता की बात करें तीनों को तीनों की छमता की बात करते हैं साथियों यानि आमित सुमित और वीनित इन तीनों सब्सक्राइब तो जिसकी छमता ज्यादा वही सबसे कुसल होगा तो सर एकी छमता ज्यादा है पांच है तो सबसे कुसल कौन होगा पांच काम कर रहा है यहां पर यह पांच काम कर रहा है मलब अमित पांच काम कर रहा है उसका मलब उसका कुसलता ज्यादा है तो सबसे ज्यादा कुसल अमित तो होगा तिसरा वीकल्प एक केलियर तिसरा वीकल्प इसका सही है ठीक है अगला प्रसंदेखिए घ्रात अब आप अजिस लगाएंगे इसको छाएं लगाई वाएं कि देखर यहां सब्सक्राइब भासे बाई भाग देंगे होड़े इस में तो कितनी बाद में जाएगा सर है कि कि एक सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कितनी बार में जाएगा सब्सक्राइब दूनीबार है सैट और चेवर दिखती है जैया ही कि यहारे है यह้ं कितनी बार में पैएसएट इधर से हो गया यहां से सर 65 आगया इसको मिटाते हैं ठीक इसको मिटा देते हैं अब सर यहां पर क्या करेंगे 44 है नहीं यहां पर 44 है इंटू 9 है माइनस तीन से भाग देंगे 21 में तो 7 यह कई 7 बर में जाएगा गुना करेंगे यहां पर यह हो जाएका 65 पलस 9 4 36 हांसिल का 3 9 4 36 49 माइनस का साथ माइनस का साथ यहां से सर घाटा देंगे वहरें आप घाटाएगा तो यह 65 और पलस सब्सक्राइब भाइब आप्सर नंबर दो इसका सही आंसर है भाई कि क्या कोई दिक्कत है आपको समझने में तो बताईए चलिए अगला प्रसंद देखिए इसको लगाएंगे देखिए क्या कहा गया यदि यम बराबर पंद्रे सव और यन बराबर दो हज़र है तो यम यन से कितना प्रतिसत कम है सर यम यन से कितना प्रसंट कम है देखिए यम है यम है और यन है यम कितना है सर यम का मान पंद्रे सव दिया है यन का मान सर क्या दिया है तो यन का मान दो हज़र दिया है कि 4000 लिया हैं इन दोनों का निकाल देंगे अनुपाद निकालेंगे 2000 से 2000 कैंसे 53 155 को 20 क्या बोला है यह यहन से कितना प्रसेंट कम है यहम यहन से कितना कम है सर एक कम है किससे सर यहन से नीचे चार जाएगा एक मों सबनेंगे तो में सो से गुना करेंगे चार से काथी सर 25 चोंगा सो 25 कम है कितना कम किसी 10% कम है आप चार में ठीक है ऐसे आप संद नमबर 4 हो जाएगा इसका सही जबाब ठीक है चलिए अगा प्रेस्टन देखिए पर, ईसन्राक विदुर के लिए, लगाइए प्रसुखको लगाईए और बताईए क्या है इसका राइट आंसर एक बस्तु को 20 प्रतिसत की छूट पर भियंचा जाता है, बस्तु की अंकीत मुल्य और भिक्रे मुल्य का अनुपाद बताईए छूट हमेशा अंकित मुल पर विकता है तो यह मार्क प्राइज अंकित मुल हो गया सेलिंग प्राइज विक्रे मुल हो गया इसका पूछा है अनुपात क्या होगा सर बीस परसेंट का मान क्या है सर एक बटे पांच होता है एक बटे पांच यानि पांच क्या है सर अंकित मु तो इसका सही जवाब है, ठीक है, अगला कोश्चन, चलिए, बताइए सर इसका आंसर क्या होगा, लगाईए, और आंसर बताइए क्या होगा, देखे भाई, एक हजार रुपए की रासी, बीस प्रतिसत वार्सिक दर से, तीन वर्स के लिए उधार दी जाती है, निर्म लिखित में से कौन सा कथन सही है, एक हजार की रासी है, जो की बीस प्रतिसत की दर से, तीन वर्सों के लिए उधार दिया जाता है, सर, बोला है इसमें, पहला जो पहला जो कथन है, इसका, इस रासी पर प्राप्त होने वाला साधारन ब्याज, छे हजार रुपए हैं, सर, तो हम चेक कर लेते हैं, साधारन ब्याज बराबर क्या होता है, यह साई बराबर पी आर टी बटे सव होता है, ठीक है, तो लगाईए यहां पर, मुल्धन क्या है, सर, मुल्धन एक हजार है, मुल्धन एक हजार है, रेट क्या है, सर, बीस परसेंट है, समय क्या है, सर, तीन वर्स बटे सव, काट द सर दो जिरो से दो जिल कैंसेल दूतियां छह दूतियां क्षैंसे घ्र एक जिरो दो जिरो बचा है तो यह schw Flu senza हो रहा है तो यहां से क्या हो रहा है 600 रुपया यह का महलें चंब तो इस रासी पर प्राप्त होने वाला चकव्रिधी ब्याज जो की रुप से सन्युजित है बहात्तर सो रोपे है तो चेक कर लेता है सर चख़ी ब्रीधी आज क्या 72rise रहा है देखिये सर कि पर सेट है नहीं यहाँ पर बीस पर सेंट है तो 1,000 पर एक हजार पर 20 पर से के हिसाब तीन साल प्रेंस लगा दिजिए यहाँ पर ऐसे है ऐट बैस पर्सेंट का मतलब एक बटे पाँच असल चारी करता है कि एक बटे पाँच यानि एक बटे पाँच इसका निकालेंगे एक बटे पाँच एकहजर घा तो पाँच दूनी दस यहां से 200 हो जाए Smells को ऐ 녀 में ञाने हैं ढाइक है दुसरे शाल में जाएंगे डूसरा साल भी इसे व्याज लेगा दूसरा साल दोस्त है इसे ब्याज से भी श meansत्राइव को एक बटी पाँच निका ढीओं को 50 20 Cen यहां से भी आप लिगा तीसरे बर्स में जाएंगे सर पहले हैं एक हजार से लेगा 200 रुपया ले लिए तीसरा साल ब्याज से जितने ब्याज मिलें इधर इदर जितने ब्याज मिलें हैं इन दोनों से ब्याज लेगा तो यहां से 30 रुपय वियाज लेगा। इस दो रुपए से भी वियाज लेगा। सर तो तो पांच 8 Bohk डिखत है नहींने कोई दिक्कत हैं बताएंगे गवार कोई डिक्कत नहीं जब आप जोँएंगे दोडो 이건 चय़्विन वियाज है लाता नहीं ने टोटल क्या होते ल्बूरिषी क्विर्धी ब्याज हैं सबको जोड़ेंगे दोस्तूं अगर जोड़ियेगा सर तो आप जोड़ियेगा तो इकाय कंक 8 हैगा यहांपर क्या है जीरों है यह क्या सही है नहीं सही है यह काय च्छिवर्धी ब्याज इसका सही होगा आपसर नंबर एक समझ पाएं सर समझ पाएं दोस्तों बताइये है किल इंधी में furnace यह दोस्ति एक बातolla फिर से देख लिए अगर सम्हें आया है तो ठीक है चलिए आगे चलते हम लोग अगले कोश्टन पर और अगला प्रस्निहा पर आपके स्क्रीन पर हाँ जी बताईए सर इसका जवाब देजिए क्या होगा इसका आंसर बताईए जल्दी से फटा-फट क्या होगा इसका सही जवाब देखिए किसी बस्तू का क्रेमुल 46 रुपय है यदि हाने प्रतिसत 12 प्रतिसत है तो बस्तू का बिक्रेमुल बताईए सर बहिए च्याली सो रुपय में खरीदा गया है फट याली सो रुपय में खरीदा गया वह बार प्रतिसत की छूट पर बेचता है मतलब कितने बेचता है 88 प्रेसेंट पर यह आपसन नहीं सही है अब इन दोनों में से कोई एक सही है या तो 88 और 46 का गुना करिए या फिर 11 से भाग देकर चेक कर लिजिए क्योंकि 88 में 11 है तो जो 11 से कर दिए वही आंसर हो जाएगा देखिए 8 और 16 ठीक है 8 3 11 तो 16 और 11 का अंकों का योग का अंतर अगर जीरो आता है तो 11 से कर जाती है तो दूसरा बीकल्प इसका सही है ठीक है दूसरा बीकल्प क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई अगला प्रसंद देखिए करिए फटा फट लगाए भाई प्रसंद दूसरा बीदर दी से प्यार का बीदर दी से प्यार का शाहर ना मिला हाँ जी दोस्त आईए लगा लिए दोस्तों देखिए एक मिश्तर में एसीद और पाणी का अनुपात चार समदेश सात है भाई prend अजा जाता है क्या मिला रहे हैं भायँ हम पानी मिला रहे हैं कितना शर दसलिटर पानी मिला रहे हैं ठीक है पानी जब मिलाते हैं तो एसिर और पानी का अनुपात 8 समंदे 19 हो जाता है तो एसिर भाईया 8 हो जाता है और पानी यहाँ पर क्या हो जाता है सर 19 हो जाता है ठीक है 19 हो जाता है तो बोला है सर यहाँ पर मिस्रणे में एसिर की मात्रा बताईए एक बात जड़ा बताईए मेर चाहिए जैसे यह एसीद और वाटर पानी है तो आपने सर इसमें पानी मिलाया है पानी का अनुपात बदलेगा क्योंकि आपने पानी मिलाया है लेकिन एसीद का अनुपात नहीं बदलेगा पहले जितना एसीद था अब भी उतना एसीद रहेगा ठीक है तो देखें यहां प से करते हैं आप इसको आठ बना दिए डोसे दूरectedेंगे यह क्यों इक यह साथ-दूनी-चौदय हो जाएबं ठीक है कोय दिककत आप देखें यहां पर पहले बाते पानी-चक्लम था अब क्या पानी चौद् boy 10 कितने की ब्रेद्धी होई सर यहां से ब्रेद्धी पंदरे चार चोदेव पांच उननीस पांच का ब्रेद्धी हुआ सर पांच ब्रेद्धी के हुआ है क्योंकि इसमें दस लितर पानी मिलाया गया है पांच कमान दस है तो एक कमान सर दो हो जाएगा एक कमान दो हो जाएगा सर एसीद पुछा है एसीद क्या है भाईया आठ हनुपात है एसीद क्या है आठ हनुपात अगर एक कमान दो आठ कमान सर सोले हो जाएगा तो आपसन नमबर चार इसका सही जवाब है कोई दिक्कत है बताईए भाई क्या इसमें कोई दिख्कत है आपको चलिए अगला प्रस्न देखिए सर पंद्रे नमबर प्रस्न हाजी लगाएंगे एक बार पंद्रे लड़कों के एक समों की आउसत आयू 24 वर्स है तो सर पंद्रे लड़कों का आयू का यूखफल क्या हो जाएगा पंद्रे गूना 24 पंद्रे गूना 24 पंद्रे चोकों 60 पंद्रे गूना 36 36 तीन सो साथ हो जाएगा ठीक है अब 13 साल का एक लड़का समूंगे चला गया उसके जगह एक निया लड़का सामिल होता है तो लड़के था है लेकिन अवसत आयू में क्या होता सर एक वर्स की बिद् तो अपने साथ में वो तेरे साल तो कवर किया ही किया लेकिन साथ ही साथ वह इस्ट्रा लेकर आया आयू तभी नों आवसत में ब्रिद्दी हुआ है कितना अब इस्ट्रा लेकर आया है तेहां घटा दीजिए पांच और साथ में से छह गया तो एक है यानि पंद्रे साल वह जादा लेकर आया अपने साथ यानि जो लड़के का आयू होगा नया लड़के की आयू जो होगी वह तेरे प्लस पंद्रे के बराबर यानि 28 वरस होगा तो 28 साल होगा इसका राइट आंसर ए आपसं सही है ठीक हाजी लगाए इसको लगाए फटा फट उस तरीबूज की उचाय ग्यात कीजिए जहां उस उचाय का आधा है छेतरिफल 144 है तरीबूज का छेतरिफल क्या होता है सर त्रिभूज का 6 एक बैटे-दो में द्टाए यह होता है ही सिन डॉब हाइट त्रिभूज का इस सो 144 है कि अबराबर एक बटे-दो अब टिक एक बटे-दू सैबुज दो एक बटे-दो उंचाई हाइट जो तो उचाई का आदा है यह ही ओध तो ये हैं ठीक है चलिए यह जाएगा 144 गुना हुआ कि दोनी क्या इंटु मुआ और क्या हाइगा इसका अंडर्ड शुट निकाल देंगे हैं यह वियुद्सका मानन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यहां से तो तुबहुज क्या हो जाएगा 24 सेंटीमीटर कि इस चौबहुज की उन्चाई हो जाएगी अगला प्रसुन देखिए उसका अंशार क्या होगा बताएए देखें यदि तीन टी बराबर 100 है पांच यू बराबर सात वी है तो टी कि यहां पर लगता है सर कुछ गलती है ठीक है यहां पर सर कुछ गलती है भी देख लेते हैं चलिए यहां पर साइद होगा से यहां पर यू होना चाहिए है फिमत देखते हैं कि यो हिस exist निकाल लेते हैं सब तो टी का अनुपात क्या हो जाएगा यहां से और पहुं कि जागा पांच हो जाए का यहां से said करिए सब्सक्राइब साथ यहां इक कई पंधर आना चाहिए peace आम बस बना लेंगे यह दिख्कत है हैं यहां पर समझने में दोस्तों कि अगला कोश्चन देखिए सर लगाईए सर क्या होगा इसका राइट आंसर इसका आंसर बता देंगे दोस्तों क्या होगा सही जवाब क्या कहा गया है एक्स और वाई मिलकर एक काम को 20 किसी काम को 20 दिनों में क्या कर सकते हैं ठीक है कहा कि यह वाई अकेले उसकाम को 25 दिन पूदा कर सकता है अगर वाई अकेले करें तो वह काम को 25 दिनस कर सकता है ठीक है तो Pros修 यह जाएगा 2560 कौशित को स्थिक है तो बोला सर अगर यक्स काम करें गुद्धक को तो उसी काम करेंगा reflects य॥ा निकालना हमारा मीं टार्गेट होगा हमारा जी वन का उध्या से क्या है यक्स की छम्ता निकालना आगर वाइक छम्ता शर छार है इसका जीए था होना चाहिए तब 5 एक रखें है दोस्तों कि चौथा भी कल्प ठीक कोई दिक्कत है कि समझना है दोस्तों कि चलिए अगला प्रसंद देखिए करिए 33 प्रतिसत की चूट के बाद एक बस्तू 2546 रुपए में बेंची जाती है बस्तू का अंकित मुल्य कितना है बस्तू का अंकित मुल्य सर बताना है अंकित मुल्य क्या होगा मार्क प्राइज चूट हमेशा मार्क प्राइज पर दिया जाता है इस पर चूट दिया 33 परसंट का तो बीका कितने हैं सर बीका है सब्सक्राइब करिए कितना बार में कटेगा देखिए सबसे पहले आप भाग जब देंगे तो आप गरवर करेंगे भाग कैसे देंगे सर इतना लंबा सर का पाड़ा आई मेंगे करता है तब भाग कैसे देंगे देखिए गवर किरएंग यहांपर यहां इकाय करेंग क्या सर चे है यहां यहां kी इकाय और क्या है साथ है यहांइकाओं सद exist का पहाड़ा ऐसा पघैतन है कि इकाय तिसक्पोंडिय आप शूडियए अगर 7 आइम तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा समझ माया दोस्तों करना क्या है आपको चेक करना है कि भाई देखे जब आप इसको जब हल करेंगे करेंगे तो यहां से साथ से जब गुना करेंगे यहां पर आठ में तो यहां पर छे आना चाहिए न चाहिए इक आएक तो छे आएगा ठीक है सिंपल बात है कि विद्गत कि समझ भाया चलिए ऐसे करना होता है दोस्तों सवाल को इसको हल करके आप बताएं क्या होगा कि इसको वाप हल करके बताएं दोस्तों क्या होगा कि देखिए एक क्या कहा गया है यहां पर का है सरना पर इसको हल करेंगे तो तो यहां से चार में से चाँ से चार जया जीरो और नोमें से 4 चार पांच हुआगा जिनि पचास माइनस का पचास होगा मैंस बाहरें से बाहर भी है तो मैंस मैंस प्लस होएगा 50 प्लस 80 यानि 130 130 इसका सही आंसर है ठीक है 130 इसका सही आंसर है दोस्तों चलिए यह 20 प्रसन हम लोग किये हैं दोस्तों अब आपका बारी आता है कि आपने कितने कोश्चन अपने मन से बना पाए हैं कमेंट करके बताइए और अगर आप इसका प्राप्त कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल है रोजगार वित प्रमोद टेलिग्राम चैनल को जॉइन नमबर नोट करेंगे 97, 94, 37, 94, 32 यह वार्षप नमबर है इस पर वार्षप आप लोग कर सकते हैं ठीक है दोस्तों चलिए और आज का जो हो मोर्क है दोस्तों आपके स्क्रीन पर यहां पर देते हैं चलिए यह जो कोश्चन है हो मोर्क में है इसका जवाब आपको कमेंट ब बताने का चाहिए आप कमेंट करिए या ना करिए बात की बात हैं लेकिन आप लोग सवाल को जरूर लगाए ठीक है दोस्त कोई दिक्कत चली करना चलिए दोस्तों फिर हम यहीं पर बंद करते हैं कल फिर मिलते हैं अगले सेट को लेकर तब तक के लिए जय हिंद जय भारत झाल झाल